नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Defence Officers Academy के एक और इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। और ये जो वीडियो होने वाला है ये बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होने वाला है पेरेंट्स के दृष्टिकोण से। अक्सर जो हमारे वीडियोज़ होते हैं Defence Officers Academy में वो हमारे बच्चों को एड्रेस करते हुए होते हैं, बट इस वाले वीडियो पे मैं ये कहना चाहूँगा कि जितने भी बच्चे हैं उनके पेरेंट्स के लिए एक महत्वपूर्ण जानकारी होने वाली है, because sainik school का अब एग्ज़ाम हो चुका है, उस पर हमने सॉल्यूशंस भी आपको दिए हैं और एक तरीके से आपको अपने परफॉर्मेंस को इवेल्युएट करने का मौका भी अब मिल चुका है। यानी कि अब आप जानते हैं कि आपके किस रेंज में मार्क्स आने वाले हैं। अपने उन मार्क्स को देखते हुए और sainik school में आगे जो ई काउंसलिंग होने वाली है उसको देखते हुए हम ये वीडियो आपके साथ शेयर कर रहे हैं। इससे पहले हमने sainik school की कट ऑफ को लेकर के जो भी हमारे साथ बच्चे सवाल लेकर के आए थे उसे जवाब देने की कोशिश करते हुए एक वीडियो आपके सामने रखा था और उसमें आपको कहीं ना कहीं sainik school में कट ऑफ का एक आइडिया मिल जाएगा, जिसकी वजह से आप अपनी जो ई काउंसलिंग की प्रोसेस है उसको भी बेटर तरीके से जज कर पाएंगे और उसमें सही तरीके से सैनिक स्कूल्स को प्रेफरेंस वाइज भर पाएंगे। आज की जो वीडियो है इसमें हम आपको ई काउंसलिंग से जुड़े हुए जितने भी महत्वपूर्ण तथ्य हैं उनकी जानकारी देंगे और साथ ही साथ हम आपको ये भी बताना चाहेंगे कि जब भी आप प्रायोरिटी वाइज उन्हें भरेंगे उसके लिए आप अभी से अपने डेटा को फीड कर लीजिए और आप तय कर लीजिए कि आपको कौन-कौन से स्कूल्स हैं जिनको ट्राई करना चाहिए। तो इसलिए अब जो वीडियो है उसमें आपको सबसे पहले कुछ खास बातों का ध्यान रखना है। इस पूरे वीडियो में हम ई काउंसलिंग की जो जानकारी आपको देने वाले हैं उस पूरी जानकारी में कुछ सवाल हमारे सामने होने चाहिए और उन सवालों को देखते हुए ही हम अपनी जो आगे की प्रोसेस है उसको जज करेंगे। सो, सबसे पहला सवाल तो ये है कि टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज हैं कितनी। This is the question number one. Sainik schools में जो सीट्स भरी जाने वाली हैं उनकी टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज कितनी है। जितनी वैकेंसीज हैं उसको हम मैच करेंगे नंबर ऑफ कैंडिडेट्स से। कितने बच्चों ने sainik school का एग्ज़ाम दिया है और ये सिक्स्थ और नाइन्थ दोनों के लिए ही ख़ास बात है। तो what are the number of candidates and what are the total vacancies, this is the first question. यही ध्यान में रखना होगा आपको। देखिए, ई काउंसलिंग की प्रोसेस को समझना है तो उससे पहले आपको उसमें जो आपसे अपेक्षित जानकारी मांगी जाती है उसको ठीक से समझना होगा और उसमें आपको तभी कोई कामयाबी मिल पाएगी जब आप इस पूरी प्रोसेस की कॉम्प्लेक्सिटी को समझ पाएंगे। तो the first question is total number of vacancies, but vacancies में भी आपको पता है कि बॉयज़ की अलग वैकेंसी होती है और गर्ल्स की अलग वैकेंसी होती है। This is the first thing. फिर वैकेंसी में ही आपको होम स्टेट वालों की अलग वैकेंसी देखने को मिलती है और अदर स्टेट वालों की अलग वैकेंसी देखने को मिलती है। वहाँ पर भी हमने ध्यान देना है।
One is home and another one is other state. और इसके साथ ही साथ वैकेंसीज में आपको कैटेगरी वाइज डिस्ट्रीब्यूशन भी देखने को मिलता है। सो कैटेगरी वाइज भी आपको देखना होगा आप कौन सी कैटेगरी में आते हैं और आपकी कैटेगरी वाइज कितनी वैकेंसी है किसी खास पर्टिकुलर स्कूल में, या फिर ओवरऑल जो सैनिक स्कूल्स की टोटल वैकेंसीज भरी जाने वाली है उसमें कितना किस कैटेगरी के हिस्से में जाने वाला है। तो ये सारे सवाल जब हमें देखने को मिलेंगे तब हम एक खास पॉइंट पर पहुंचेंगे, that is what are the distribution of seats throughout these Sainik schools. जितने भी हमारे sainik school हैं उन सैनिक स्कूल्स में अलग अलग सीट्स का अलॉटमेंट है। इस डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ सीट्स को हमने समझना होगा खुद sainik school के द्वारा प्रोवाइड की गई जानकारी के थ्रू, और ये जानकारी आपको वैकेंसी मैट्रिक के थ्रू दिखे देखने को मिलेगी। एक पूरी मैट्रिक है, उस मैट्रिक को आप देखेंगे यानी कि एक सूची है, पूरी लिस्ट है। उस लिस्ट को अलग अलग तरीके से डिवाइड करके हमें देखना होगा और उसके बाद ही हम जज कर पाएंगे कि जिस स्कूल को हम फोकस कर रहे हैं क्या वहाँ हमें एडमिशन मिल भी सकता है या नहीं, या फिर वहाँ नंबर ऑफ वैकेंसीज एक्चुअल में है भी या नहीं, क्योंकि कई सारे ऐसे स्कूल्स हैं जहाँ पर कुछ खास कैटेगरीज के लिए ज़ीरो वैकेंसीज हैं। इतने सारे क्वेश्चंस को ध्यान में रखते हुए जब आप ई काउंसलिंग की प्रोसेस पे बढ़ते हैं तब आपको समझ में आता है कि आपको कौन-कौन से स्कूल्स को वैकेंसी वाइज अपनी टॉप टेन लिस्ट में रखना है और कौन-कौन से स्कूल हैं जिन्हें आप चाहते तो हैं कि यहाँ एडमिशन मिल सके, लेकिन चूंकि वहाँ कोई नंबर ऑफ वैकेंसीज अवेलेबल ही नहीं है फॉर योर कैटेगरी, तो फिर आपको उन स्कूल्स को स्किप करते हुए किसी नए स्कूल पे अपना फोकस करना होगा। और ये सारी प्रोसेस आपको जल्द से जल्द शुरू कर देनी चाहिए, बिकॉज जब ई काउंसलिंग की प्रोसेस शुरू होगी तो सारी चीज़ें बहुत तेज़ी से होंगी और उस दौरान आपको समय नहीं मिल पाएगा कि आप सही से डिसीजन ले सकें। सो पेरेंट्स से मेरी ये अपील है कि जो भी जागरूक पेरेंट्स हैं वो इस पूरी जो मैट्रिक है इसका अध्ययन करें और साथ ही साथ जो आज मैं आपको वीडियो के थ्रू इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ उसको भी ध्यान से सुन लें। तो चलिए अब आगे की जो बात है उसमें हम देखते हैं कि ये जो category wise distribution of total vacancies है उसको भी sainik school कैसे कंडक्ट कराता है। ये खुद sainik school की वेबसाइट में दिए गए डेटा के आधार पर हम आपको बता रहे हैं। देखिए, reservation in categories and vacancies in Sainik school को आप कैसे समझ सकते हैं। तो मान लीजिए एक उदाहरण के तौर पे दिया गया है कि total number of seats are hundred. अगर 100 सीट्स हैं सारे सैनिक स्कूल्स में मिला करके, तो किस प्रकार से उन सीट्स को फिलअप किया जाएगा for different categories and different levels. सबसे पहली बात, the total number of seats hundred, उसमें होम स्टेट के लिए सीट्स होंगी 67%, यानी कि 100 में से 67 सीट्स भरी जाएंगी सिर्फ होम स्टेट्स वाले कैंडिडेट से। यानी कि आप जितने भी स्कूल्स देख रहे हैं उनमें उन्हीं राज्यों से आने वाले बच्चों या उन होम स्टेट्स वाले बच्चों को फिल किया जाएगा जो उन स्कूल्स में एडमिशन चाहते हैं, और ये 100 में से 67 बच्चे होंगे। जबकि 33% यानी कि in this case total number of seats will be 33, ये सीट्स खाली रखी जाएंगी उन बच्चों के लिए जो इस राज्य के अलावा पूरे भारत से इस स्कूल में एडमिशन लेना चाहते हैं, यानी कि वो अदर स्टेट्स के बच्चे जो इस खास पर्टिकुलर स्टेट के स्कूल में एडमिशन लेना चाहते हैं उनके लिए 33 सीट्स आप वैकेंट रखना चाहते हैं। एक तरीके से ओवरऑल जो पूरा का पूरा sainik school की वैकेंसी है उसको 100 सीट्स मान लीजिए, ऑल 33 स्कूल्स की जितनी वैकेंसीज हैं उसको 100 मान लीजिए, उसमें 67 सीट्स को होम और 33 सीट्स को अदर के लिए अलग अलग कर लिया गया है। अब इन्हीं सीट्स में से डिस्ट्रीब्यूट की जाएंगी डिफरेंट कैटेगरीज को सीट्स, ओके। और इस तरीके से एक नंबर बनेगा और उस नंबर के आधार पर ही फिर सारे स्कूलों को अलग अलग सीट्स दी जाएंगी, डिस्ट्रीब्यूट की जाएंगी और फिर एक पूरी मैट्रिक बनेगी। तो पहली बात ये रही। दूसरी बात ये है, देखिए अब इसको इस तरीके के इलस्ट्रेशन के साथ समझते हैं कि किस कैटेगरी को कितनी सीट्स अलॉट की जाएंगी। पहली कैटेगरी में आपने लिस्ट ए में होम स्टेट को रख लिया है, यानी कि 67 सीट्स में से अब कौन सी कैटेगरी के लिए कितनी सीट्स भरी जाएंगी उसकी जानकारी यहाँ पर देखने को मिलेगी। फॉर द शेड्यूल कास्ट जो कैटेगरी है उसके लिए आपको 67 का 15% रिजर्वेशन मिलते हुए 10 सीट्स अलॉट की जाती हैं for this example where total number of seats are 100। इसी तरीके से शेड्यूल ट्राइब कैटेगरी के लिए 7.5% of 67 seats that is 5 seats are available, यानी कि इन कम्युनिटीज़ के लिए क्रमशः 10 और 5 सीटें होंगी जब नंबर ऑफ वैकेंसीज होती हैं 100। यहाँ पर टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज अभी चेंज करके हम बताएंगे एक्चुअल में है कितनी, और फिर उस हिसाब से चीज़ें बदलती हैं, लेकिन आप समझ सकते हैं कि किस तरीके से डिस्ट्रीब्यूशन किया जाता है डिफरेंट कैटेगरीज में सीट्स का। ओबीसी कैटेगरी के लिए 27% ऑफ 67 यानी कि ये आता है 18। देखिए 27% ऑफ 67 ये कैलकुलेशन है, इसको सॉल्व करेंगे तो 18 आता है। ठीक है, पेरेंट्स के लिए मैं जानकारी दे रहा हूं ताकि वो अच्छे से समझ जाए बातें क्या हैं। 15% ऑफ 67 के लिए बेटा सर ये देखिए 100 यहाँ पर आ जाता है, फिर ये 10। ओके, तो इस तरीके से चीज़ें होती हैं। बैलेंस सीट, अब देखिए रिजर्व कैटेगरीज की सारी सीटें 10 प्लस 5 प्लस 18 ये सब मिलाकर रख दें तो फिर 67 से इन सीटों को माइनस करने के बाद जो सीटें बचती हैं वो होती हैं बैलेंस सीट, यानी कि ये बिना किसी रिजर्वेशन कैटेगरी की सीट्स हैं। ये सीट्स अब एक तरीके से दो हिस्सों में बढ़ती हैं। पहला है डिफेंस कैटेगरी के लिए कुछ खास सीट्स अलॉट रखी जाती हैं जो अनरिजर्व्ड रहती हैं, यानी कि 34 सीट्स ऐसी हैं जिसमें कोई रिजर्वेशन नहीं है, उसका 25% always for the defence category we allot 25% of seats, और ये जो 25% सीट्स हैं ये अनरिजर्व्ड कैटेगरी वाली जो सीट्स हैं उनमें से आती हैं।
तो 34 का 25% that is 9 seats are available for defence categories. अब बची कितनी? 34 में से 9 सीट्स डिफेंस कैटेगरी के लिए अगर अलॉट हो गई तो फिर बची 25 सीट्स। ये जो 25 सीट्स हैं ये अनरिजर्व्ड कैटेगरी या जनरल कैटेगरी के लिए रखी जाती हैं। तो इस तरीके से आपको होम स्टेट में कैटेगरी वाइज सीट्स का डिस्ट्रीब्यूशन देखने को मिलता है। अब इसी तरीके से अदर स्टेट्स को जितनी सीट्स हमने दी हुई हैं अपने इस मैट्रिक के हिसाब से हमने टोटल sainik SCHOOL की वैकेंसीज में से 33 सीट्स दी हुई हैं अदर स्टेट्स के कैंडिडेट को फिल करने के लिए। यहाँ पर समझ जाइए, अदर स्टेट हर एक sainik SCHOOL में कुछ बच्चे उसी राज्य के भरे जाते हैं जिस राज्य में वो sainik SCHOOL है, उन्हें होम स्टेट का दर्जा दिया जाता है। और हर एक sainik SCHOOL में कुछ बच्चे उन राज्यों से या पूरे भारत से भरे जाते हैं जो जिस राज्य में ये sainik SCHOOL है उसके अलावा उसके इतर दूसरे राज्यों के हैं। तो अदर स्टेट के लिए सबसे पहली बात तो ये है कि नंबर ऑफ कैंडिडेट्स हमेशा ज़्यादा हो सकते हैं। क्यों? मान लीजिए कोई स्कूल महाराष्ट्र में है और महाराष्ट्र के ही बच्चों को उसमें जब एडमिशन दिया जाएगा तो उनके लिए 67 सीट्स रहेंगी और महाराष्ट्र के जिन बच्चों ने sainik SCHOOL का एग्ज़ाम दिया हुआ है उनको डिफरेंट कैटेगरी के हिसाब से इन सीट्स में अकॉर्डिंग टू their merit भरा जाएगा। लेकिन महाराष्ट्र में ही अदर स्टेट्स, यानी कि अगर कोई उत्तर प्रदेश का बच्चा, कोई उत्तराखंड का, कोई पंजाब, कोई हरियाणा और छत्तीसगढ़, झारखंड, यानी कि महाराष्ट्र को छोड़ करके पूरे भारत के राज्यों में से कोई भी बच्चा उस स्कूल में एडमिशन चाहता है तो उसे सिर्फ 33 सीट्स मिल रही हैं, पहली बात। और दूसरी बात, उनमें जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो इस प्रकार से है, यानी कि कम सीटें अवेलेबल हैं अदर स्टेट के बच्चों के लिए comparison to the home state, और इन कम सीटों पे भी फाइट करने के लिए या फिर अप्लाई करने के लिए पूरे भारत से बच्चे आ सकते हैं, उनके लिए खुला है द्वार। तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा कंपटीशन होगा, यानी कि इसकी कट ऑफ भी ज़्यादा जाएगी, यानी कि अगर आपके बहुत ही शानदार मार्क्स आते हैं तभी आप अदर स्टेट्स की तरफ रुख कीजिए, ख़ास तौर पर ऐसे स्कूल्स में जिन पर बहुत सारे बच्चों के अप्लाई करने की संभावना है। जब आप इस पूरी प्रोसेस को समझते हैं तो आपको ये भी पता होता है कि कौन-कौन से वो स्कूल हैं जो हॉट फेवरेट स्कूल रहते हैं। मैं किसी खास स्कूल का नाम नहीं लूँगा, लेकिन आप समझदार पेरेंट होने के नाते ये बात समझ सकते हैं। तो 33 जो सीट्स हैं उनको किस प्रकार से भरा जाएगा? शेड्यूल कास्ट या एससी कैटेगरी के लिए 15% का जो रिजर्वेशन क्राइटेरिया लगा करके 33%, सॉरी 33 का 15% that is total number of 5 seat should be filled. इसी तरीके से एसटी कैटेगरी के लिए 7.5% ऑफ 33 जो कि निकलता है 2 सीट्स।
ओबीसी कैटेगरी के लिए 27% ऑफ 33 सीट्स जो निकलता है 9, और इस तरीके से तीनों कैटेगरी में रिजर्व कैटेगरी में जो सीट्स का एलोकेशन है इस प्रकार से हो जाता है। सो 5 प्लस 2 प्लस 9 इन सब सीट्स को आप हटा दीजिए 33 में से, तो जो बचती हैं दैट इज 17 सीट्स, ये वो सीट्स हैं जो अनरिजर्व्ड कैटेगरीज के लिए हैं। लेकिन इन 17 सीट्स में भी हमेशा, जैसा कि हम आपको बता ही चुके हैं कि डिफेंस कैटेगरी के लिए ख़ास यहाँ पर 25% सीट्स को रिजर्व रखा जाता है। तो इन बची खुची सीटों में भी 25% ऑफ 17 जो कि 4 है, यानी कि 4 सीट्स सिर्फ और सिर्फ डिफेंस कैटेगरी के बच्चों के लिए रखी जाएंगी, और फिर जो बच जाएंगी दैट इज 13 सीट्स, वो सीट्स भरी जाएंगी जनरल कैटेगरी के कैंडिडेट्स के थ्रू। तो ये एक तरीके से आपको वो समझाने के लिए यहाँ पर सामने रखा गया है कि आप ये समझें कि जो सीट्स का एलोकेशन है, डिस्ट्रीब्यूशन है, वो किस प्रकार से किया जाता है। अब टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज अगर आपको पता है तो उसके 67% के थ्रू आप ये समझ सकते हैं कि होम स्टेट को कितनी सीट्स अवेलेबल होंगी। उसका 33% निकाल करके आप ये समझ सकते हैं कि अदर स्टेट्स को कितनी सीट्स अवेलेबल होंगी, और फिर आप होम स्टेट्स में भी इस तरीके से खुद लिस्ट बना करके चल सकते हैं। हालांकि ये आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी, हम आपको आगे बताएंगे वीडियो में, लेकिन ये प्रोसेस समझना बेहद ज़रूरी है। तो इस प्रकार से अब total number of reserve seats की अगर मैं बात करूं तो for the SC community home state में 10 और अदर स्टेट्स के हिसाब से 5 सीट्स रिजर्व रहेंगी टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज में से, यानी कि 15 सीट्स वो रिजर्व रहेंगी for the SC category overall सारी वैकेंसीज में। इसी तरीके से एसटी के लिए 7, ओबीसी के लिए 27 सीट्स अवेलेबल रहेंगी 100 ओवरऑल टोटल सीट्स में से, जो कि थ्रू आउट भरी जानी है सारे सैनिक स्कूल्स में। और बाकी डिफेंस का और जो जनरल का क्राइटेरिया उसकी भी टोटल नंबर ऑफ सीट्स 100 में से इतनी रहेंगी। 13 सीटें भरी जाएंगी डिफेंस और 38 सीटें भरी जाएंगी जनरल कैटेगरी से। तो ये एक डिस्ट्रीब्यूशन रहेगा और यहाँ पर ये आपने समझना। So therefore total allocation of seats will be as under. ये sainik school का जो नोटिफिकेशन है जब आप उसे पढ़ेंगे तो वहीं ये सारी जानकारी आपको मिल जाती है। तो एससी के लिए 15 जिसमें 10 होम 5 अदर, 7, अ, एसटी के लिए जिसमें 5 होम 2 अदर, और ये सारा क्राइटेरिया है। Now there are, there is certain more information given in the notification itself और इसको स्टार मार्क किया गया। यहाँ पे देखिए कैंडिडेट्स, और ये खाली बॉयज के लिए है, candidates belonging to other states और union territory will be allotted seats in their category as per merit, subject to maximum limit of 25% of the total vacancies in all the categories and for each state and union territory. अब इसको कैसे समझना है, एग्जाम्पल भी दिया है। If there are 10 seats अदर स्टेट के लिए अवेलेबल हैं तो candidate of any particular state will not be granted more than three seats, that is the 25% of 10 seats निकाल करके 2.5 मिलता है, जिसे राउंड ऑफ करके तीन आता है। तो किसी भी केस में अदर स्टेट के कैंडिडेट्स को तीन से ज़्यादा सीट्स नहीं मिल सकती हैं। कब? जब उस स्कूल में 10 सीट अवेलेबल हैं। 10 सीट हैं अदर स्टेट कैटेगरी में, तो किसी भी कंडीशन में आप 25% का क्राइटेरिया पास नहीं कर सकते, मतलब 25% से ज़्यादा सीट अलॉट नहीं की जा सकती है। And this is only for boys. ये बॉयज़ के लिए हमने एक तरीके से इस नोटिफिकेशन में इंस्ट्रक्शन पढ़ा है। उसके बाद one seat per category for girl will be allotted in girls admission. 10% of the strength of class sixth and 10 number seats whichever is higher. अगर किसी का 10% 10 से कम आता है तो फिर टोटल नंबर 10 रहेगा सिक्स क्लास के लिए, और किसी का 10% अगर 10 से ज़्यादा आता है तो वही प्रतिशत रहेगा जो कि 10% में मिल रहा है। यानी कि मान लीजिए किसी का 10%, किसी नंबर का 10% मान लीजिए 12 आ चुका है तो number of seats will be 12। और अगर किसी नंबर का 10% आपको मिलता है सिर्फ 9, so number of seats will be not 9, it will be 10। तो किसी भी हालत में 10 सीट्स तो भरी ही जानी है। और one seat per category for girl will be allotted in girls admission. हर एक कैटेगरी में जितनी सारी कैटेगरी हमने बताई उसमें एक सीट कम से कम गर्ल्स के लिए होंगी, ऐसा कहा गया है। और ये क्लास सिक्स्थ की बात है, ठीक है। Will be reserve for girl candidate in any school in order to cater to all the categories. तो हर एक स्कूल में आपको गर्ल्स की वैकेंसीज इस प्रकार से फिल करती हुई देखने को मिलेंगी। But if any of the reserved category S C, S T या OBC is are not available within the home state और union territory, the seat shall be distributed among the available categories within the home state. अगर रिजर्व कैटेगरी में कोई भी सीट नहीं है तो फिर उन सीट्स को जो वैकेंट सीट है उनको बाकी कैटेगरीज में बांट दिया जाएगा, ऐसा कहा गया है। और इन सब चीज़ों को, इन पेचीदगियों को ध्यान में रखते हुए आपको कुछ अलग एक झलक देखने को मिल जाती है, जहां पर आपको ये समझना होगा कि कभी-कभी किसी खास कैटेगरी के लिए कोई रिजर्व सीट नहीं होती है। उस केस में आपको ये वाला जो इलस्ट्रेशन है ध्यान में रखना होगा। अगर 67 all candidates belonging to home state है, एससी के लिए कोई सीट अवेलेबल नहीं, एसटी के लिए 7.5%, ओबीसी के लिए मान लीजिए कोई सीट अवेलेबल नहीं है, ऑलरेडी वहाँ पर भरी जा चुकी है, उसमें है ऑलरेडी एससी और ओबीसी का टोटल नंबर ऑफ स्ट्रेंथ में जितनी हमें चाहिए, तो फिर वैकेंसी वाइज उस इस खास स्कूल में कोई भी अवेलेबल सीट नहीं रहेगी। और फिर बैलेंस सीट को इसी तरीके से एसटी की जो पांच सीट है उनमें से घटा करके कैलकुलेट किया जाएगा। तो इसको एक बार फिर से अब ध्यान से देख लीजिए, आप इसको समझ लीजिए और फिर हम बढ़ेंगे इसमें आगे।
नंबर ऑफ सीट्स को रिजर्व रखने के पीछे सरकार का क्राइटेरिया होता है कि इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन होना चाहिए सीट्स का। एक तरीके से समाज के हर एक तबके को मौका मिलना चाहिए टू गेट एडमिशन, और उसमें कुछ खास तबके हैं जिनको अगर हम मान सकते हैं कि वो पिछड़े तबके थे हिस्टोरिकली, तो उनको थोड़ा और बूस्ट देने के लिए सरकार कुछ रिजर्वेशन देती है। That is the whole basis of reservation. उस आधार पर अगर किसी स्कूल में already schedule caste, schedule tribe और ओबीसी का प्रॉपर रिप्रेजेंटेशन है, तो उस स्कूल में हो सकता है कि न्यू एडमिशन के लिए कोई भी उस खास कैटेगरी की वैकेंसी ना निकले, और ऐसे केस में जो वहाँ वैकेंसीज हैं उसमें कैटेगरी वाइज नॉट एप्लीकेबल लग जाएगा, नॉट अवेलेबल लग जाएगा फॉर दैट कैटेगरी, और फिर बाकी की सीट्स उसी तरीके से फिल की जाएंगी और बाकी के जितने भी अदर कैटेगरीज हैं उनमें उसको रीडिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाएगा। लेकिन अब यहाँ पर एक ख़ास बात आपने ध्यान में रखनी चाहिए थी, या फिर मैं अभी आपको फिर से याद दिला देता हूँ, नोटिफिकेशन में लिखा हुआ है once registered change of name, gender and other details including category is not permitted. एक बार आपने जो फॉर्म भर दिया, मान लीजिए उसमें आपने कोई ख़ास कैटेगरी से बिलोंग करते हुए अपने को बता दिया, अब आप चेंज नहीं कर सकते हैं। और दूसरी बात, आपको ये भी ध्यान रखना है कि जिस भी कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं उसके सही और सटीक सर्टिफिकेट आपके पास मौजूद होने चाहिए इन हैंड, ठीक है, तभी आप उसके से संबंधित जो सीट्स हैं उनको अवेल कर पाएंगे, तभी आपको जो ई काउंसलिंग की पूरी चक्र या राउंड घूमते हैं उनमें आपको नंबर ऑफ स्कूल्स शो किए जाएंगे। तो हाउएवर अ करेक्शन विंडो में भी ओपन, ये पहले की बात थी। तो इन सब बातों के आधार पर अब मैं आपको बताता हूं कि टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज हैं कितनी और बाकी जो ज़रूरी बातें हैं समझने वाली, ठीक है। तो पहले बात करते हैं क्लास सिक्स्थ की। हमने ये सवाल आपके सामने रखा था कि टोटल वैकेंसीज ज़रूर पता होनी चाहिए, और इसी नोटिफिकेशन में जो sainik SCHOOL का आया उसी में जो आपको टेंटेटिव वैकेंसी की मैट्रिक बताई गई है उसी में ये समझाया गया है कि कौन से स्कूल में कितनी सीट्स भरी जाएंगी। उसके आधार पर हमें पता चला है कि total number of vacancies for class six इस बार है 2970। ये पूरे 33 स्कूल्स में भरी जाएंगी। और इसको अगर आप डिवाइड करते हैं होम और अदर स्टेट के लिहाज से, इन सीट्स को कैसे बांटा गया, तो इसका 67-33% आपको उसी प्रकार से निकालना होगा। अल्टीमेटली ये आता है होम स्टेट के लिए मिलती हैं 1972 सीट्स और सारे sainik SCHOOL मिला करके जो अदर स्टेट्स की वैकेंसीज भरी जाएंगी वो भरी जाएंगी 994, 894 के हिसाब से। Let me check.
998 के हिसाब से, ठीक है। तो आठ दो दस और इस प्रकार से ये हो जाएगा। तो मुझे उम्मीद है आपको ये बातें समझ में आ रही होंगी। अब इसमें जो कैटेगरी वाइज डिस्ट्रीब्यूशन है, जिसे मैं आगे आपको जो मैट्रिक दिखाऊंगा उसमें भी समझाऊंगा, इसमें कैटेगरी वाइज डिस्ट्रीब्यूशन को समझिए। ओके, तो इसमें बॉयज़ और गर्ल्स के हिसाब से भी ये बटेंगी भाई, जो कि मैंने आपको पीछे समझाया भी था। तो बॉयज़ को इसमें कितनी सीट मिलती है होम स्टेट में और गर्ल्स को इसमें कितनी सीट मिलती है होम स्टेट में, वो ध्यान में रखना पड़ेगा। सिमिलरली बॉयज़ को कितनी मिलती है अदर स्टेट्स में और गर्ल्स को कितनी मिलती हैं अदर स्टेट्स में, ये भी ध्यान रखना होगा, ये जानते हुए कि ten percent of seats will be reserve for the girls. अब मैं इसको कैटेगरी वाइज डिस्ट्रीब्यूट करने की कोशिश करता हूँ, जिसमें general, S C, S T, O B C और डिफेंस के हिसाब से इसे देखा जाएगा। तो जनरल, एससी, एसटी, ओबीसी और डिफेंस, ये हैं कैटेगरीज। सिमिलरली यहाँ भी मैं भर लेता हूँ जनरल, एससी, एसटी, ओबीसी और डिफेंस की कैटेगरीज। बिना इन सब चीज़ों को समझे आप ई काउंसलिंग का सही से अनुमान या फ़ायदा नहीं उठा पाएंगे और ख़ुद अपनी प्रायोरिटी को भी जब आप निर्धारित करेंगे तो उसमें भी हो सकता है आप गलती कर दें। तो इस पूरी प्रोसेस को समझिए। नाउ जनरल कैटेगरी के लिए होम स्टेट में बॉयज़ के लिए जो सीट हैं वो हैं 735 पूरे सारे सैनिक स्कूल्स में मिला करके, यानी कि पूरे भारत के जितने sainik SCHOOL में वैकेंसीज आई हैं उनमें जनरल कैटेगरी के बॉयज़ जो कि होम स्टेट, अपने ही स्टेट के sainik SCHOOL में एडमिशन चाहते हैं, वो 735 ओवरऑल भरे जाएंगे। एससी कैटेगरी में 247, एसटी कैटेगरी में 112 और ओबीसी कैटेगरी में 464 ये बन रहा है। और ये कैसे निकला आपको अभी मैंने पीछे समझाया है, आप खुद भी निकाल करके देख सकते हैं। डिफेंस में बनती हैं 238। ये है होम स्टेट में बॉयज़ की category wise distribution of seats. उसके बाद गर्ल्स की अगर मैं देखूं तो 46 सीट्स हैं जनरल के लिए, 31 सीट्स हैं एससी के लिए और 30 सीट्स हैं एसटी के लिए, और इसके अलावा 36 सीट्स आती हैं ओबीसी के लिए और 31 अगेन सॉरी 33 सीट्स आती हैं डिफेंस के लिए।
तो this is the distribution. And इसी तरीके से अब आप अदर स्टेट्स में भी बॉयज़ और गर्ल्स की सीट्स का डिस्ट्रीब्यूशन देख सकते हैं। जनरल कैटेगरी के लिए अदर स्टेट्स में है 335 सीट्स गर्ल्स बॉयज़ की, 121 सीट्स हैं एससी कैटेगरी के लिए, 49 सीट्स हैं एसटी कैटेगरी के लिए, 230 सीट्स हैं ओबीसी कैटेगरी के लिए और 97 सीट्स बन रही हैं डिफेंस कैटेगरी के लिए। ओके, हम्म। इसके अलावा गर्ल्स की सीट की अगर मैं बात करूं तो जनरल कैटेगरी के लिए बन रही हैं 34 सीट्स, एससी कैटेगरी के लिए बन रही हैं 33 और सभी एसटी, ओबीसी और डिफेंस के लिए भी बन रही हैं 33 सीट्स। ओवरऑल ये सीट्स का डिस्ट्रीब्यूशन है और इसमें बॉयज़ की टोटल अगर मैं सीट्स की बात करूं तो यह है 832 और गर्ल्स की मैं टोटल सीट्स की बात करूं तो यह है 166। वहीं अगर मैं इन होम स्टेट में भरी जाने वाली 1972 वैकेंसीज की बात करूं तो इसमें बॉयज़ के लिए हैं 1796 सीट्स और गर्ल्स के लिए हैं 176 सीट्स। इस पूरे डिस्ट्रीब्यूशन को भी आप समझ लीजिए। These are the actual seats that are available in overall category in all Sainik schools. और ये है क्लास सिक्स्थ की बात। क्लास सिक्स्थ के डिस्कशन के बाद अब मैं आपको क्लास नाइन्थ के बारे में बता देता हूँ। आप इस पूरे मैट्रिक को समझ लीजिए, उसके बाद क्लास नाइन्थ में किस प्रकार से वैकेंसीज हैं इसको आप नोट कीजिए और उसके बाद पीछे मैट्रिक जब देखेंगे क्लास नाइन्थ का तो इस बात को ध्यान में रखेंगे। तो let's come to class ninth. All India seats की मैं बात कर रहा हूँ और नाइन्थ की कैटेगरी में आप देखिए सबसे पहले टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज कितनी हैं। पूरे भारत के सैनिक स्कूल्स में क्लास नाइन्थ में भरी जाने वाली वैकेंसीज टेंटेटिव है, मतलब इन्हें चेंज भी कर सकता है sainik school अथॉरिटी चाहे तो, लेकिन फ़िलहाल जो आंकड़ा हमारे पास है वो 697 का है। अब इसमें होम स्टेट यानी कि अपने ही स्टेट में मौजूद sainik school में एडमिशन लेने के लिए आपको कितनी सीट्स अलॉट की जाती हैं और अदर स्टेट के लिहाज से किसी दूसरे स्टेट के sainik school में एडमिशन लेने के लिए कितनी सीट्स अलॉट की जाती हैं उनकी जानकारी यहाँ पर है। 445 सीट्स इन होम स्टेट्स में टोटल और अदर स्टेट्स में है मात्र 251 सीट्स। यहाँ पर भी आप समझ सकते हैं, हर बार जब भी आप कंपेयर करेंगे ना होम और अदर स्टेट को तो आपको होम स्टेट में हमेशा ज़्यादा सीट्स मिलेंगी। और किसी भी पेरेंट को ये ध्यान रखना होगा कि अपने बच्चे का स्कोर देखते हुए और अपने ही राज्य में मौजूद सैनिक स्कूलों की हालत देखते हुए आपको अगर पॉसिबल हो तो होम स्टेट में ही सबसे पहले प्रायोरिटी देनी चाहिए, क्योंकि वहाँ पर एडमिशन के चांसेस ज़्यादा हैं।
इसके बावजूद अगर आपके बच्चों का स्कोर बहुत बेहतरीन आया है तभी आप अदर स्टेट और ख़ास तौर पर उन अदर स्टेट्स में ट्राई कीजिए जहां पर आपकी कैटेगरी की सीट्स शायद ज़्यादा हों। अगर आपने किसी ऐसे अदर स्टेट के स्कूल में अप्लाई कर दिया जहां ऑलरेडी अदर स्टेट्स की सीट्स कम हैं, सबसे कम है, और आपके बच्चे का स्कोर भी अगर बहुत अच्छा नहीं है तो फिर वहाँ पर एडमिशन होना मुश्किल रहेगा। इन सब बातों को बिल्कुल ठंडे दिमाग से ध्यान में रखते हुए आपको अपनी लिस्ट प्रिपेयर करनी चाहिए। तो होम स्टेट में जो 445 सीट्स हैं उसमें बॉयज़ और गर्ल्स के बीच इसके डिस्ट्रीब्यूशन की मैं बात कर लेता हूँ। बॉयज़ को कितनी मिलती हैं नाइन्थ में और गर्ल्स को कितनी मिल रही है नाइन्थ में होम स्टेट में सीट्स। तो 423 गई हैं बॉयज़ के खाते में और सिर्फ 23 गई हैं गर्ल्स के खाते में नाइन्थ क्लास के लिए। सॉरी 23, 446 होंगी, यहाँ पर गई हैं 23 सीट्स, ठीक है। और फिर से उसी तरीके से इनको डिवाइड करते हैं कैटेगरी में, जनरल, एससी, एसटी, ओबीसी और डिफेंस। सिमिलरली अदर के लिए भी पहले तो बॉयज़, देन गर्ल्स, और फिर बॉयज़ के लिए कितनी सीट है 232 एंड गर्ल्स के लिए कितनी सीट है तो 19 है सिर्फ। और फिर इनको भी डिवाइड करते हैं अलग-अलग कैटेगरी में, तो पहले जनरल, एससी, एसटी, ओबीसी और डिफेंस। यहाँ पर बॉयज़ की मैं बात करूँ तो 152 सीट्स हैं बॉयज़ के लिए होम स्टेट में जनरल कैटेगरी में, और 63 सीट्स हैं एससी कम्युनिटी के बॉयज़ के लिए होम स्टेट में। उसी तरीके से एसटी कम्युनिटी के लिए यहाँ पर है 27 सीट्स होम स्टेट में और class ninth Sainik school admission, और ओबीसीज़ के लिए हैं 110 seats available. And defence category की अगर मैं बात करूं तो वहां पर 71 सीट्स हैं home state boys class ninth category के लिए। गर्ल्स के लेवल पे अगर मैं बात करूं तो number of seats available general में है 10 seats are available for girls in general category home state, 3 seats are available for SC community girls और होम स्टेट ओवरऑल इन सारे सैनिक स्कूलों में सिर्फ 3 सीटें हैं, ठीक। तो काफ़ी सारे sainik SCHOOL होंगे जहाँ पर वैकेंसी ज़ीरो होगी। ये मैट्रिक ड्रॉ करके फिर डिस्ट्रीब्यूट की जाएंगी बेटा एससी कैटेगरी के लिए होम स्टेट में सीट्स, तो वहाँ पर ऑलरेडी 3 ही सीट्स को डिस्ट्रीब्यूट करना है, ऑलरेडी स्कूलों की संख्या 3 से ज़्यादा है तो कई सारे स्कूल्स में ज़ीरो हो जाएंगी वैकेंसीज। उसके बाद एसटी कैटेगरी में आती हैं 2 सीट्स और 7 seats are available for OBC category and defence category के लिए बनी है सिर्फ और सिर्फ एक सीट। क्लास नाइन्थ में आपका बच्चा है, होम स्टेट में एडमिशन लेना है, डिफेंस कैटेगरी से आना है, एक ही सीट है, और वो पूरे स्कूल्स में डिस्ट्रीब्यूट है। तो कैसे करेंगे ये आपको ज़रूर ध्यान में रखना होगा। इस लिहाज से ही आपको चूज़ करने होंगे स्टेट्स और अपनी कैटेगरी से बाहर भी आपको शायद देखना पड़ सकता है। खैर, अदर में बॉयज़ के लिए बनती हैं 86 सीट्स क्लास नाइन्थ के लिए। उसके बाद जनरल कैटेगरी के अगर वो बॉयज़ हैं तो एससी कम्युनिटी के लिए 37, 15 for ST and 61 for OBCs, whereas 33 seats for defence category students are available in other state for class ninth. वहीं अदर स्टेट्स में गर्ल्स के लिए अगर मैं देखूं तो जनरल कैटेगरी में पाँच, एससी कैटेगरीज में पाँच, एसटी कैटेगरीज में भी पाँच, ओबीसी में सिर्फ दो और डिफेंस में सिर्फ दो सीट्स अवेलेबल हैं। तो गर्ल्स के लिए बहुत टफ कंपटीशन है क्लास नाइन्थ में। और यहाँ पर पूरी तरीके से merit list, cut off mark, यही सब कुछ मायने रखेगा। ये है पूरा एक खाका जिसके तहत आप क्लास नाइन्थ और क्लास सिक्स्थ में sainik SCHOOL में मौजूद वैकेंसीज़ को समझ सकते हैं और उनके डिस्ट्रीब्यूशन को कैटेगरी वाइज जांच सकते हैं। मुझे लगता है आपने ये सब चीज़ें देख ली होंगी, स्क्रीनशॉट अगर आप चाहें तो ले सकते हैं। Then we come to the real question और यहीं पर शुरुआत होती है। ये पूरे जितने भारत में सैनिक स्कूल्स हैं उनमें नंबर ऑफ सीट्स को एक्चुअली कितने स्कूल में कितनी सीट्स हैं देखने की। मैं अगर एग्जांपल के तौर पे सबसे पहले sainik SCHOOL अमरावती नगर की बात करूं तो यहाँ पर आपने इसको रीड करना पड़ेगा। ये लिस्ट, ये पूरा जो फॉर्मेट है ये आपको sainik SCHOOL की ऑफिशियल वेबसाइट पर मौजूद इस 2024 के एग्ज़ाम नोटिफिकेशन के ही अंदर मिल जाएगा। आपको उसमें जो टॉपिक है tentative list of vacancies for class sixth in Sainik School for academic year 2024-25 नाम से जब नोटिफिकेशन शुरू होता है तो वहाँ पर हेडिंग्स दी होती हैं। ये हेडिंग्स कौन से पेज पे हैं वहाँ पर उस डायरेक्ट पेज पे जाइए और सिक्स क्लास का यहाँ पर एक दो जो स्लाइड्स हैं उसमें मैं आपको रिप्रेजेंटेशन दिखाऊंगा। इसी तरीके से नाइन्थ क्लास का भी आपको देखने को मिलेगा। तो आप कैसे रीड करेंगे, मान लीजिए अमरावती नगर इस स्कूल स्कूल की मैं बात करूं तो यहाँ पर जो सीट्स हैं बॉयज़ के लिए होम स्टेट में वो हैं टोटल सेवेंटी, सत्तर सीट्स, सेवेंटी सीट्स यहाँ फिल की जाएंगी होम स्टेट वालों के लिए। अब उनमें से 27 फिल की जाएंगी अनरिजर्व्ड जनरल कैटेगरी से, 9 seats for defence, 19 seats for OBC, 5 seats for ST and 10 seats for SC। इस तरीके से बॉयज़ की होम स्टेट में नंबर ऑफ वैकेंसीज हैं, नंबर ऑफ सीट्स हैं। अगर आप अमरावती नगर या उसी राज्य के बच्चे हैं तो आपको अपनी कैटेगरी वाइज देखना चाहिए कि भाई कितनी सीट्स हैं मेरे इस घर के sainik SCHOOL में या फिर कहें घर गृह राज्य के sainik SCHOOL में। In total number of seats और इन डिस्ट्रीब्यूशन को जाने बिना आप इसको फिल नहीं करना, मैं यही आपसे कहूँगा। दूसरा, अदर स्टेट्स की अगर मैं बात करूं तो अमरावती नगर में मान लीजिए कोई बाहर का बच्चा एडमिशन लेना चाहता है तो टोटल नंबर ऑफ सीट्स है थर्टी फोर, जिसमें जनरल के लिए थर्टीन है। अगर वो बच्चा जनरल कैटेगरी का है तो उसे थर्टीन सीट्स में से फाइट करना है पूरे भारत के बच्चों से। और डिफेंस नाइन, फोर, ओबीसी में नाइन, एसटी में थ्री और एससी में फाइव सीट्स हैं। इस तरीके से आप अपनी कैटेगरी में देखिए, आ, उन स्कूल्स को मार्क कर लीजिए जिनमें आप एडमिशन लेना चाहते हैं। बाद में इस पूरे मैट्रिक का अध्ययन कीजिए और देखिए उनमें से कितने स्कूल हैं जो आपने सोचे थे कि जहां एडमिशन लेना है और वो एलिमिनेट हो गए, because there are either very less vacancies और there is no vacancy in those schools. अब जैसे यहाँ पर ज़ीरो लिखा हुआ मैं देख रहा हूँ, बात करूँ तो ये है गर्ल्स की वैकेंसीज, होम स्टेट, और ये स्कूल है सैनिक स्कूल ईस्ट सियांग नाम का। ईस्ट सियांग में गर्ल्स के लिए होम स्टेट में ही अगर वो ओबीसी कैटेगरी की हैं तो कोई सीट अवेलेबल नहीं है, तो इसको फिल करना बेमानी होगी। उसी तरीके से एससी कैटेगरीज के लिए भी यहाँ कोई सीट्स नहीं है। जहाँ पर मैं होम स्टेट में ही इसी स्कूल की बात करूँ तो यहाँ पर ओबीसी के लिए कोई सीट्स नहीं है, यानी कि ओबीसी की एक भी सीट नहीं है इस स्कूल में, भले ही आप होम वाले हों या अदर वाले हों। तो फिर इस स्कूल को अगर आप ओबीसी वाले हैं, उस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, तो आप नहीं रखेंगे अपनी टॉप टेन प्रायोरिटी लिस्ट में, बिकॉज ये काम की नहीं रहेगी। Similarly there are many schools जिनमें आपको खास तौर पर गर्ल्स के लिए देखिए one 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 seats हैं फॉर ईच कैटेगरी। एक सीट के लिए अदर स्टेट में फाइट करना बड़ा मुश्किल है। तो अब जब आप इन सब चीज़ों को समझते हैं तो आपको ये पक्का चल चुका होगा कि आपको कौन से स्कूल्स हैं जिनको ऊपर रखना है पहले, और दूसरी बात उनमें आपने नंबर ऑफ वैकेंसीज को इस प्रकार से अरेंज करके रखना है कि नंबर ऑफ वैकेंसीज ज़्यादा हों। पहली बात, अगर होम है तो होम, अदर है तो अदर, और उसे घटते हुए क्रम में आपने समझना होगा। इसी तरीके से प्रायोरिटाइज करें, एक मैट्रिक बनाएं, एक दिन दो दिन का समय लें और जल्द से जल्द इस प्रकार से कुछ न कुछ टेंटेटिव दो तीन लिस्ट बना लीजिए दस दस स्कूलों की, जिसमें ओवरलैप भी हो सकता है, कुछ स्कूल हट भी सकते हैं अलग अलग क्राइटेरिया के हिसाब से, बिकॉज ये आपकी पर्सनल चॉइस पर डिपेंड करता है आप किस चीज़ को ध्यान में रखते हैं। और इस पूरे मैट्रिक का भी अध्ययन कीजिए जिसमें सारे स्कूल्स और उनमें मौजूद सीट्स के बारे में जानकारी दी गई है। यहाँ पर बचे हुए स्कूल्स जो हैं उनके बारे में बताया गया है। ज़्यादातर स्कूल में आप देखेंगे एक सीट अवेलेबल है या फिर ज़ीरो सीट्स अवेलेबल हैं कुछ खास कैटेगरीज में, उनको ज़रूर मार्क करके चलिएगा। ये है क्लास सिक्स्थ के एडमिशन को लेकर के, और इसे मैं आपको फिर से एक बार दिखा देता हूँ। अगर आप चाहें तो यहीं से इसको चेक कर सकते हैं और चाहें तो यहीं से स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं if it is clear to you. और जो सेकंड स्लाइड है वो कुछ इस तरीके से है।
तो ये थी क्लास सिक्स्थ की बात। और फिर क्लास नाइन्थ को लेकर के भी इसी तरीके से नोटिफिकेशन में ही जानकारी मौजूद है। नाइन्थ में सीट्स का डिस्ट्रीब्यूशन मैं आपको पहले बता चुका हूँ, टोटल नंबर ऑफ सीट्स कितनी है बॉयज़ और गर्ल्स की होम स्टेट में, बॉयज़ और गर्ल्स की अदर स्टेट में, फिर कैटेगरी वाइज उनको कैसे डिस्ट्रीब्यूट किया गया ये भी मैंने देखा है। तो आप अनुमान लगाइए किस स्टेट में हैं आप, कौन सी कैटेगरी के आप हैं और आपको कौन सा स्कूल चाहिए या कौन कौन से स्कूल हैं जो आप शॉर्ट लिस्ट कर सकते हैं। एटलीस्ट फाइव स्कूल तो आप शॉर्ट लिस्ट कर ही सकते हैं। और फिर ऐसे प्लान कीजिए कि आपको इन पांच स्कूलों में से कोई एक स्कूल डेफिनेटली मिल जाए काउंसलिंग की प्रोसेस के दौरान, जिसके अलग अलग राउंड होंगे और इसमें पेरेंट्स का ही पूरा का पूरा योगदान होना चाहिए। बच्चों के लिए इसे समझना थोड़ा मुश्किल है अभी के समय में। नाइन्थ क्लास की वैकेंसीज की मैं बात करूं तो ऑलरेडी बहुत कम वैकेंसीज थी, आपको पता ही है। और फिर यहाँ आप देख सकते हैं दुनिया भर के ऐसे स्कूल्स जहाँ पर आपको लाइन से zero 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 seats दिख रही हैं। और ये मैं अदर स्टेट्स की बात कर रहा हूँ, ये सब ड्रॉ करने की ज़रूरत नहीं है, पूरा ज़ीरो है इधर। यहाँ भी आप देख सकते हैं होम स्टेट में भी बहुत सारी सीट्स हैं ही नहीं। तो नाइन्थ क्लास में आपको ख़ास तौर पर ध्यान रखना है। अब अगर आप चाहें तो मैं इसको एक बार फिर से समझा सकता हूँ। चलिए उसी sainik school अमरावती नगर की बात करते हैं और गर्ल्स के एडमिशन की बात करते हैं। होम स्टेट की मान लीजिए यहीं की है जहाँ ये स्कूल है। तो एससी कैटेगरी में अगर आप हैं तो आपके लिए सिर्फ एक सीट अवेलेबल है। इसका मतलब आपके बहुत बढ़िया मार्क्स होने चाहिए तब आप यहाँ होंगी। और हो सकता है कि आपके ही होम स्टेट में अप्लाई करने वाले कोई बच्चे हों जिनके आपसे ज़्यादा मार्क्स हों, तो ऐसे में चांसेस हैं, इसमें रिस्क है और फिर अब इसलिए आपको प्रायोरिटाइज करना ज़रूरी है। उसके बाद मैं बा, अगर बात करूं गर्ल्स की होम स्टेट में ही इस स्कूल में, तो अगर आप एसटी कम्युनिटी की हैं तो there is no seat available for you. OBC में वन, डिफेंस में ज़ीरो, जनरल में वन और इस तरीके से टोटल थ्री वैकेंसीज ही हैं home other state sorry home state की गर्ल्स के लिए इस, इस पर्टिकुलर स्कूल में। मुझे लगता है आपको इस पूरी जो मैट्रिक है इसका अध्ययन करने की बात समझ में आ चुकी होगी। और अगला जो इसमें स्लाइड है उसमें बचे हुए स्कूल्स के बारे में बताया गया है। चलिए आपके सुविधा के लिए मैं यहाँ पर इन सब चीज़ों को इरेज करके और देख सकते हैं आप इसको आसानी से, आप अपने वीडियो के थ्रू इसको स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। और ये रही दूसरी लिस्ट। तो इन तमाम बातों का, इन फैक्टर्स का अध्ययन जब आप कर लेंगे तभी आप पर्टिकुलरली तैयार हो पाएंगे ई काउंसलिंग प्रोसेस में बैठने के लिए, उसको समझने के लिए और उसमें सही डिसीजन लेने के लिए। अदरवाइज़ ये पूरा का पूरा जो आपका साल भर की मेहनत है, एग्ज़ाम देना है और जितने भी आपने उसमें त्याग और बलिदान किया है वो सब खाली भी हो सकता है, वो सब ज़ीरो भी हो सकता है। और मैं नहीं चाहता कि ऐसा कुछ हो। और इसी लिहाज से आपको इस वीडियो को पहले बेहतरी से समझना है और उसके बाद अपना खुद घर में होमवर्क करना ज़रूरी है, क्योंकि जब तक आप इसे नहीं समझेंगे तब तक उस प्रोसेस में जिसमें आप डायरेक्टली इन्वॉल्व होने वाले हैं उसको आप ठीक से डील नहीं कर पाएंगे।
ई काउंसलिंग से जुड़ी हुई इन महत्वपूर्ण जानकारियों में मुझे लगता है आपको ये पसंद आई होंगी। अगर आप पहली बार हमारा वीडियो देख रहे हैं तो ज़रूर हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो ज़रूर लाइक कीजिएगा और अगर आपके कोई सवाल हो तो ज़रूर हमें कमेंट सेक्शन में भी बताइएगा। इसके अलावा हमारे ये नंबर्स हैं जिन पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं फॉर योर क्वेरीज, तो इन दो नंबरों को भी यहाँ पर हम आपको दर्शा रहे हैं। और इसी के साथ उम्मीद करता हूँ आपको जो ई काउंसलिंग की प्रोसेस है उसमें ज़रूर सफलता मिलेगी और एक डिज़ायर्ड sainik SCHOOL में आपको एडमिशन भी मिल जाएगा। ऑन दैट नोट अब लेते हैं आपसे अलविदा। All the best, take care and bye bye.